ओम गणपते नमः, गणेशाय नमः। दोस्तों, साल 2021 खत्म होने जा रहा है और हम वेट कर रहे हैं साल 2022 की। जानना चाहते हैं 2022 आपकी लाइफ में क्या चेंजेस लाएगा। ये हैप्पी न्यू ईयर 2022 होगा या 2020 और 2021 के तरह ही रहेगा। हम क्या एक्सपेक्ट करें ओवरऑल सोशल, पॉलिटिकल और दूसरे एरियाज में, और अपने लिए क्या एक्सपेक्ट करें education, love, marriage, career, promotion, change in job, expansion in business, finance, health, property, visit to foreign, new ventures. हम क्या एक्सपेक्ट करें, इसको हम इस वीडियो में कवर करेंगे। दोस्तों, इस वीडियो को मैंने दो पार्ट में बनाया है। फर्स्ट पार्ट कॉमन सभी साइंस के लिए है। इसके अंदर हम डिटेल डिस्कस करेंगे ट्रांजिट डिटेल्स, प्लैनेट्स की ट्रांजिट डिटेल्स क्या है और पूरे वर्ल्ड के अंदर, नेशन के अंदर क्या फर्क पड़ सकता है। दूसरे पार्ट के अंदर हम पर्टिकुलर साइन की बात करेंगे। सो, दोस्तों, ये फर्स्ट पार्ट 15 मिनट्स का है। सो, अगर आप सिर्फ अपने राशि स्पेसिफिक पे जाना चाहते हैं तो आप 15 मिनट के बाद टाइमलाइन पे जा सकते हैं। आप अपनी पर्टिकुलर राशि के बारे में उस पीरियड में जान सकते हैं। ये जरूरी है कि आप ओवरऑल वर्ल्ड या प्लैनेट्स की ट्रांजिट को समझें, अदरवाइज किस बेस पे प्रेडिक्शन हो रही है वो आपको कभी समझ नहीं आएगी। So first part is 15 minute और उसके बाद आपकी पर्टिकुलर राशि के बारे में प्रेडिक्शन कर रखी है। सो, दोस्तों, जैसे हम 2021 को बाय बाय करने जा रहे हैं, नया साल हमारे लिए क्या अपॉर्चुनिटीज, क्या चैलेंजेस लेके आता है। याद रखें, समय का चक्कर चलता रहता है और इसके अंदर आपको चेंज देखने को हमेशा मिलता है। टाइम कभी कांस्टेंट नहीं रहता, चाहे अच्छा हो या बुरा हो। सो देखते हैं 2022 आपके लिए क्या लाया है। ये जनरल प्रेडिक्शन है मेजर प्लेनेट के ट्रांजिट के ऊपर। अगर आप अपने पर्सनल चार्ट को या अपने फैमिली मेंबर्स के चार्ट को उसके बेस पे एनुअल हॉरोस्कोप चाहते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि फर्स्ट जनवरी 2022 को जब नया साल होगा तो प्लैनेट्स की क्या पोजीशन होगी। ये दिल्ली के टाइम के अनुसार है। इसके अंदर हमारे पास वर्गो लगन आता है और शनि देवता फिफ्थ हाउस में यानी कि कैप्रिकॉर्न साइन में, जुपिटर एक्वेरियस साइन में, केतु स्कॉर्पियो में और राहु टॉरस साइन में ट्रांजिट कर रहे हैं।
अगर हम बात करें ओवरऑल की तो ये साल एक सबको रिलीफ देगा। जो 2019-20 के हमारे जो डार्क डेज हैं वो खत्म हो जाएंगे। जो बुरा समय आपने देखा है वो खत्म हो जाएगा। छह नंबर साइन है, व्यापार का साइन है। सो मार्केट जो है वो ग्रो करेंगे। जब मार्केट ग्रो करती है तो उसकी वजह से आपको जॉब अपॉर्चुनिटीज मिलती है, बिजनेस में एक्सपेंशन होता है, वर्ल्ड की एक्टिविटीज खुलती हैं, ट्रैवल टूरिज्म फिर ग्रो करेगा और नई ऊंचाइयों पे पहुंचेगा। वर्गो कॉमर्स का साइन है, सो सभी कमर्शियल एक्टिविटीज बढ़ेंगी। शनि देवता 2022 में ज्यादा समय अपना कैप्रिकॉन यानी कि मकर राशि में गुजारेंगे। इसकी वजह से आप ये समझें कि कोरोना वायरस खत्म नहीं हुआ है। नेक्स्ट वेव कोरोना वायरस की नवंबर 2021 से लेके अप्रैल 2020-22 के तक हिट कर सकती है। उसके बाद कुछ नए वेरिएंट के साथ अक्टूबर 2022 में दोबारा आ सकती है। इसके असर कम होंगे। वजह क्या है? मेजॉरिटी ऑफ पॉपुलेशन के अंदर वैक्सीनेशन हो चुका होगा, मेडिकल फैसिलिटीज, मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर सब उसको काउंटर करने के लिए रेज हो चुका होगा। वेव आएगी मगर इतना बुरा हाल नहीं होगा जितना हमारा 2019-20 में हुआ था। याद रखें, कोरोना वायरस खत्म नहीं कर सकते। ये भी एक नॉर्मल फ्लू, टाइफाइड वायरस ऐसी बीमारियों की तरह ये चलता रहेगा और इसका भी एक प्रॉपर वैक्सीनेशन आ जाएगा जो आप वैक्सीनेशन लगाते रहें और चलते रहें। दोस्तों लगन है वर्गो साइन, वर्गो कन्या 6 नंबर, ये साइन है debt, disease and enemy. So कुछ कंट्रीज डेट इश्यूज की वजह से फेल हो सकते हैं। अब देखें, चाइना ने कई कंट्रीज को कर्जा दे रखा है और वो कंट्रीज फेलियर की स्टेज पे पहुंच चुके हैं। 2022 में जो वर्ल्ड की मेजर पावर्स हैं इनके अलायंसेस चेंज होंगे। आप देखेंगे इन जो अलायंसेस हैं उनके अंदर कुछ नए चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे, जो कि बड़ा सरप्राइज होगा। जो एक समय के दुश्मन है वो एक दूसरे के दोस्त बन सकते हैं। EU, NATO, Quad, all coalition will change. इनके अंदर रिवैम्प आएगा। मेडिकल के फील्ड में नई रिसर्च होगी। सरकारें मेडिकल के फील्ड के अंदर इसकी टेक्नोलॉजी में, इसकी रिसर्च में बहुत पैसा खर्च करेंगी। तो जो लोग शेयर मार्केट, स्टॉक्स, इन्वेस्टमेंट अगर आप मेडिकल फील्ड में करते हैं तो इसके अंदर आपको 2022 में भी मेजर ग्रोथ देखने को मिलेगी।
2022 में सर्विस सेक्टर ग्रो होगा। जो सर्विस सेक्टर में है उनको नई अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी। सो, दोस्तों ये तो था ओवरऑल। अभी हम बात करते हैं इनके जो ट्रांजिट पीरियड्स हैं उस, उसके अनुसार कैसे रहेगा। हम कुछ मेजर प्लैनेट्स के या इंपॉर्टेंट कंजंक्शन को कंसिडर करेंगे। दोस्तों ये फैक्ट्स हैं, प्रेडिक्शंस चेंज हो सकती है। जो कंजंक्शन है आप उनके अंदर आपको कुछ ना कुछ इफेक्ट जरूर देखने को मिलेगा। जब भी ट्रांजिट होगा उसके अंदर आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे। कालसर्प योग का निर्माण हो रहा है फर्स्ट जनवरी 2022 से ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल 2022 तक, यानी कि first January 2022 to twenty fourth April 2022 कालसर्प योग का निर्माण हो रहा है। इसमें मून को कंसिडर नहीं कर रहे, मून इसके अंदर बाहर आता जाता रहेगा। कालसर्प योग जिसके अंदर सभी प्लेनेट राहु केतु के वन साइड में आ जाते हैं। कालसर्प योग की वजह से कुछ सडन एक्सीडेंट्स हैपनिंग्स होती हैं, कुछ टर्बुलेंस आता है। आप सोचें कुंडली का पूरा भार कुंडली के एक साइड में आ गया, दूसरी साइड खाली है, तो जिस साइड में भार आ गया वो साइड हैवी हो गई। कंट्रीज के बीच में क्लैशेस देखने को मिलेंगे जो कि नेशनल इंटरेस्ट की वजह से होंगे। ये क्लैश की वजह क्या होगी? बिजनेस इंटरेस्ट होंगे। कूर्मा चक्र के अनुसार अफगानिस्तान, पाकिस्तान, गल्फ कंट्रीज और इंडिया में अगर बात करें महाराष्ट्र, वेस्टर्न बॉर्डर, केरला, गुजरात, ये चीजें कैप्रिकॉन साइन में पड़ती हैं और ये इन प्रॉब्लम्स के लिए एरिया सेंसिटिव है। अभी ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी 2022 से फोर्थ मार्च 2022 तक चार प्लेनेट कंजंक्ट करेंगे। कौन कौन से? Saturn, Mars, Venus and Mercury. ऐसे बड़े कंजंक्शन अर्थक्वेक को ट्रिगर करते हैं। याद रखें कैप्रिकॉन साइन में प्लूटो भी है जिसको यम बोलते हैं। तो चार की बजाय पांच प्लेनेट हो जाते हैं अगर आप प्लूटो को कंसिडर करें। लोकेशन आप असर्टेन नहीं कर सकते क्योंकि हम लोगों का नॉलेज लिमिटेड है। सो ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी से लेके फोर्थ मार्च के बीच में आपको कहीं पे बड़े कोई अर्थक्वेक, अर्थ की मूवमेंट देखने को मिल सकती है। सन एंड जुपिटर, इसका कंजंक्शन रहेगा एक्वेरियस साइन में, एक्वेरियस साइन कुंभ राशि में फोर्टीन फरवरी से फिफ्टींथ मार्च 2022 तक एक बहुत अच्छे रिजल्ट देगा। फाइनेंशियल सेक्टर में कुछ नई इंडस्ट्रीज ग्रो कर सकती हैं। फाइनेंस के मामले में, सरकारों के मामले में बड़े अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे।
अभी उसके बाद सैटर्न, मार्स और वीनस, इनका कंजंक्शन रहेगा फोर्थ मार्च से थर्टीएथ मार्च तक। सो आपको major accidents, rail accident, air accident, cyclone इस पीरियड के अंदर इंडिकेशन मिलती है। इसके बाद दो प्लैनेट का conjunction, Capricorn sign, Saturn and Mars thirtieth March से फोर्थ अप्रैल तक, ये भी इन्फेक्शंस, एक्सीडेंट्स इनको इंडिकेट करते हैं। इसके बाद दोस्तों ट्वेल्थ अप्रैल को राहु केतु अपनी राशि परिवर्तन कर जाएंगे। राहु टॉरस में चल रहे हैं, निकल के एरीज में आ जाएंगे, और केतु स्कॉर्पियो में चल रहे हैं, वो निकल के Libra साइन में आ जाएंगे। तो अभी तक स्कॉर्पियो और टॉरस इनके ऊपर प्रेशर चल रहा था, अभी जो प्रेशर रहेगा एरीज और Libra पे रहेगा। इंटरेस्टिंगली दोनों ही मंगल और शुक्र की राशियां हैं। जुपिटर थर्टींथ अप्रैल को ट्रांजिट करेंगे पाइसिस साइन में, बृहस्पति देवता अपने ही साइन पाइसिस मीन राशि में। सो हर तरफ पॉजिटिविटी फैलेगी। मैक्सिमम जितने भी ज़ोडिएक साइन है उनको उस पीरियड के बाद रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा। सो अब देखिए 24 अप्रैल को कालसर्प योग भी खत्म हो जाता है और बृहस्पति देवता भी पाइसिस साइन में एंटर कर जाते हैं। सो ज्यादातर लोगों को 24 अप्रैल के बाद आप देखेंगे आने वाला समय लाइफ में पॉजिटिविटी लाएगा। इनिशियल पीरियड 24 अप्रैल तक कुछ ना कुछ दिक्कतें देखने को मिल सकती हैं। शनि देवता ट्रांजिट करेंगे एक्वेरियस साइन में 29 अप्रैल को और उसके बाद री एंटर करेंगे कैप्रिकॉर्न साइन में 29 जुलाई 2022 को। तो जैसे ही शनि देवता एक्वेरियस साइन में एंटर करेंगे तो धनु राशि की साढ़ सती खत्म हो जाएगी कम से कम 3 महीने के लिए, मगर पाइसिस साइन वालों के ऊपर साढ़ सती शुरू हो जाएगी। सो इन 3 महीने के अंदर पाइसिस साइन वालों को पता चल जाएगा कि आगे आने वाला समय उनकी जिंदगी में क्या तूफान ला सकता है, क्योंकि उनकी साढ़ सती पाइसिस की 2023 में शुरू होगी। दोस्तों राहु और सन, सूर्य, राहु और सन जब इकट्ठे होते हैं तो सूर्य को ग्रहण लग जाता है और ये पीरियड है 14 अप्रैल से 14 मई 2022। इस पीरियड में गवर्नमेंट अथॉरिटीज इनके ऊपर कुछ मेजर प्रेशर रहता है। इंटरेस्टिंगली ये पीरियड आपका कंसाइड कर रहा है जो हमारे इलेक्शन होने हैं पांच स्टेट के अंदर, उस पीरियड में ये पीरियड कंसाइड कर सकता है। सो आपको काफी उठापटक, लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम, सरकारें नीचता पे आ जाएंगी क्योंकि सरकार पे दाग लगना तय है। मरकरी 24 अप्रैल को काल सर्प से बाहर आ जाएंगे। तो जैसे ही मरकरी काल सर्प से बाहर आएंगे तो काफी हद तक काल सर्प का असर कम हो जाएगा। मार्केट के अंदर आपको मेजर रिलीफ देखने को मिलेगा। मार्केट नई हाइट पे पहुंचेंगी, बिजनेस हर जगह इंप्रूव होगा। अभी मंगल और राहु कंजक्ट कर जाएंगे 27 जून 2022 टू 11 अगस्त 2022। इसको विस्फोटक योग बोलते हैं। जंगलों में आग, इंडस्ट्रीज में आग, एक्सीडेंट्स। ये पीरियड कंसाइड करता है समर सीजन के साथ, जब वैसे भी साल में आग, आग लगती रहती है। कोई बड़ी terrorist activity, riot like situation, इनको आप इस पीरियड में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद सूर्य देवता केतु के साथ ट्रांजिट करेंगे 18 अक्टूबर को 17 नवंबर तक। फिर सूर्य केतु को केतु की वजह से ग्रसित हो जाएंगे। सो लॉ एंड एडमिनिस्ट्रेशन में ट्रबल्स देखने को मिलेगी। इस पीरियड में आप देखें कोई सीनियर गवर्नमेंट अथॉरिटी, कोई बड़ा पॉलिटिशियन, उसकी डेथ हो सकती है। दोस्तों जो अब देखेंगे प्लैनेट्स का जो ट्रांजिट है साल के अंदर चलता रहेगा, सो पूरा साल एक जैसा आपको देखने को नहीं मिलेगा, मेजर चेंजेस चलते रहेंगे। सो इन बड़े प्लैनेट्स की वजह, मूवमेंट की वजह से और कंजंक्शन की वजह से हम इस पूरे पीरियड को तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। First January to twenty ninth April, April में राहु, केतु, सैटर्न, जुपिटर ये राशियां परिवर्तन कर रहे हैं। सो नेक्स्ट is thirtieth April से ट्वेल्थ जुलाई, ट्वेल्थ जुलाई के बाद शनि वापस कैप्रिकॉर्न साइन में आएंगे। और period thirteen July to thirty first December two thousand twenty two. Overall आपको अप्रैल के बाद पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिलेंगे। हर जगह आपको खुशहाली, सभी राशियों के ऊपर उसका अच्छा प्रभाव देखने को मिलेगा। दोस्तों बात करेंगे Libra, Libra horoscope 2020 तुला राशि के लिए 2022 कैसा रहेगा। तुला राशि के लिए 2021 काफी एक्टिव रहा फैमिली प्रोफेशनल फ्रंट पे। नवंबर 2021 के बाद इनकी लाइफ में कुछ पॉजिटिविटी आनी शुरू हुई, जब बृहस्पति अपने नीच साइन से निकलकर फिफ्थ हाउस में चले गए, सो इनकी लाइफ के अंदर कुछ पॉजिटिविटी आनी शुरू हुई। ये पॉजिटिविटी कंटिन्यू करेगी अप्रैल 2022 तक। इस पीरियड के अंदर प्रोफेशन के अंदर चेंजेस एक्सपेक्टेड है, कुछ ना कुछ इस पीरियड में प्रोफेशन में चेंजेस हो सकते हैं। 2022 में शनि देवता कैप्रिकॉन साइन यानी कि फोर्थ हाउस में ट्रेवल करें, करेंगे। इनका ट्रांजिट फोर्थ हाउस में ही चलता रहेगा सिवाय कुछ पीरियड के मई टू जुलाई के बीच में, जब ये फिफ्थ हाउस में जाएंगे। Rahu Ketu Taurus sign, eighth house से सेवेंथ हाउस राहु शिफ्ट करेंगे और केतु शिफ्ट करेंगे सेकेंड हाउस से लगन के बीच में। 2022 में फैमिली, प्रोफेशन, हेल्थ इनके लिए फोकस एरिया रहेगा। ये 2022 का चार्ट है आपके सामने। जब नया साल आएगा, अभी शनि देवता लगन को एस्पेक्ट कर रहे हैं। लगन क्या होता है? आपकी ईगो, आपका सेल्फ, सोल, कॉन्फिडेंस। और शनि देवता एस्पेक्ट कर रहे हैं टेंथ हाउस को। तो, तो शनि देवता प्लेनेट है ह्यूमिलिटी की, सर्विस की। सो ये फॉल्स ईगो तोड़ते हैं, हमारी ईगो को खत्म करते हैं, कॉन्फिडेंस हमारा तोड़ते हैं। बड़ा इंटरेस्टिंग है। मगर जो लोग सर्विस सेक्टर में हैं, गरीबों की सेवा करते हैं, लेबर क्लास की केयर करते हैं, शनि देवता उनको बहुत अच्छे रिजल्ट देते हैं। अगर 2022 में तुला राशि के लोग ईगो नहीं रखते हैं तो शनि देवता उनकी लाइफ में बड़ी तरक्की ला सकते हैं, क्योंकि वो अपने एग्जॉल्टेशन साइन को देखेंगे अपने ही साइन में बैठ के। सो 2022 के शुरू से लेके मई 2022 तक, यानी कि अप्रैल एंड 2022 तक इनको कोई जॉब चेंज की अपॉर्चुनिटी मिलती है। इसके बाद बृहस्पति देवता शिफ्ट कर जाते हैं सिक्स्थ हाउस में, इनका फिफ्थ हाउस है टेंथ हाउस में। सो भी जॉब चेंज का कम, मगर जॉब के अंदर ग्रोथ की प्रोबेबिलिटी मिलती है। आपका जो हाउस ऑफ प्रोफेशन है वो स्ट्रांग हो जाता है, आपकी अपग्रेडेशन हो सकती है, जॉब प्रोफेशन के अंदर आपको इंप्रूवमेंट हो सकती है, वर्किंग एनवायरनमेंट अच्छा होगा अप्रैल 2022 के बाद। हो सकता है आपका ऑफिस चेंज हो जाए, आपके बॉस चेंज हो जाए, जिस ऑफिस में आप काम कर रहे हैं उसके अंदर आपको अच्छा एनवायरनमेंट मिलेगा।
कोई ऑफर जो आपको नवंबर 2021 के बाद चल रही थी, उससे पहले नहीं, नवंबर 2021 के बाद आपको मिली है। जो लोग जॉब चेंज करना चाहते हैं इस पीरियड में उनकी जॉब चेंज की प्रोबेबिलिटी बनती। और अप्रैल 22 के बाद जहां पे भी आप जाएंगे वो पोजीशन आपके लिए अच्छी होगी। सो प्रोफेशनल फ्रंट पे ट्रांसफर, पोस्टिंग, मूव आपकी कार्ड्स पे है, मगर वो अप्रैल से पहले वो क्लियर हो जाएगा। हो सकता है जहां पे आप जाएं शुरू में सेटलमेंट में कुछ दिक्कत आए, क्योंकि इस बीच में शनि की ट्रांजिट आएगा, बट बाद में आप जिस जगह पे भी जाएंगे आप उसको पसंद करेंगे। अभी सूर्य देवता ट्रांजिट करेंगे और कंजंक्ट करेंगे शनि देवता के साथ 15 जनवरी से 13 फरवरी। ये पीरियड दो प्लेनेट फोर्थ हाउस में ट्रांजिट कर रहे हैं, दो सेपरेटिस्ट प्लेनेट फैमिली के घर में ट्रांजिट कर रहे हैं। जो लोग कहीं बाहर घर से दूर जाना चाहते हैं उस पीरियड में उनके लिए समय अच्छा है। जो लोग घर में रहते हैं उनको थोड़ा सा कहीं ना कहीं दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। इसके बाद 14 अप्रैल से 15 मई तक सूर्य देवता राहु के साथ कंजंक्ट करेंगे और जुपिटर, सैटर्न, राहु, केतु इन सब का ट्रांजिट आएगा इसी पीरियड के अंदर। सो ये पीरियड 14 अप्रैल से 15 मई ये लाइफ का एक बैटल ग्राउंड बन जाएगा। हर जगह आपको कहीं ना कहीं टर्बुलेंस देखने को मिलेगी, पॉजिटिव नेगेटिव वो अलग बात है, मगर आपको हर जगह पे चेंजेस देखने को मिलेंगी, फाइनेंशियल फ्रंट, हेल्थ फ्रंट। उसके बाद दोस्तों पीरियड आएगा जब अक्टूबर 2022 में सूर्य केतु के साथ कंजंक्ट करेंगे लगन में। वो पीरियड हेल्थ की सेंसिटिविटी के हिसाब से थोड़ा सा दिक्कत वाला होगा, मगर जो लोग पॉलिटिक्स में हैं उनके लिए नई रिस्पॉन्सिबिलिटीज, हाई रिस्पॉन्सिबिलिटीज उस पीरियड में मिलेंगी। लाइक लाइक अगर मान लीजिए आपके इलेक्शंस हुए हैं 2022 अप्रैल में, तो जिन एमएलएज को जगह नहीं मिली, अक्टूबर 22 में कैबिनेट्स के एक्सपेंशन आएंगे, उस पीरियड में उनको दोबारा मौका मिलेगा। मंगल शनि कंजंक्ट करेंगे फरवरी से मार्च के बीच में। ये पीरियड अच्छा नहीं है फोर्थ हाउस में। इस पीरियड में कोई एक्सीडेंट का योग बनता है। इसके अलावा दोस्तों पीरियड आएगा 17 मई से 10 अगस्त, जिनके अंदर कोई रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। फिर भी इस पीरियड के अंदर ध्यान रखें, डॉक्यूमेंट साइन करते हुए मदर की हेल्थ का ख्याल रखें।
मंगल और शनि जब भी एस्पेक्ट करेंगे हाउस ऑफ प्रोफेशन पे, इस पीरियड के अंदर promotion, gain, increment, expansion of business, इन चीजों को आप प्रोडिक्ट कर सकते हैं। मंगल राहु के साथ कंजंक्ट करेंगे 27 जून से 10 अगस्त 2022, 27 जून से 10 अगस्त 22। ये इंडिकेट करता है major pressure in married life, क्योंकि राहु सेवेंथ हाउस में है। अभी ये दो प्लेनेट आपके लाइफ पार्टनर के घर में आके बैठ गए, विस्फोटक योग, अंगारक योग बना रहे हैं हाउस ऑफ मैरिड लाइफ के अंदर और पार्टनरशिप में। सो बेटर ये है कि इस पीरियड में आप अपने लाइफ पार्टनर से दूर रहें, नहीं तो दोनों के बीच में डिफरेंसेस आ सकते हैं, डिस्टरबेंस इस पीरियड के अंदर आ सकती है। अपनी सेहत का ख्याल रखें। सेहत खराब होने की वजह हो सकती है कि आपके ऊपर प्रेशर है। किस चीज का प्रेशर? प्रोफेशन का और फैमिली फ्रंट का। कोशिश करें जो अपोजिट सेक्स अगर आपको ऑफिशियल जगह पे कोई मिलता है उससे थोड़ा दूर रहें। चांसेस हैं कि आप pre marital, extra marital in relation में इन्वॉल्व हो सकते हैं। जो लोग इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम कर रहे हैं उनके लिए ये बहुत बढ़िया पीरियड है। जो लोग मशीनरी का काम कर रहे हैं, स्पेशली इंपोर्ट एक्सपोर्ट, उनके लिए ये लाइफ का एक मेजर चेंज दे सकता है। दोस्तों राहु जो है वो सेवेंथ हाउस में ट्रांजिट करते रहेंगे 22 अप्रैल के बाद। राहु का दोस्तों राहु का ट्रांजिट सेवेंथ हाउस में, ये हमेशा मैरिड लाइफ के अंदर कंफ्यूजन शो करता है। केतु लगन में आ गए तो कहीं ना कहीं आपको एक लाइफ के अंदर अनसेटिस्फेक्शन लगती है, एक अधूरापन लगता है। तो इस वजह से कहीं गलती से आप कोई गलत डिसीजन ले लेते हैं फाइनेंस में, कैरियर में, एजुकेशन में। सो उस चीज का ख्याल रखें। जो लोग एमएनसी में काम कर रहे हैं, बाहर नौकरी ढूंढ रहे हैं, स्पेशली अप्रैल 22 के बाद, अप्रैल 22 के बाद, उनके लिए बहुत बढ़िया गोल्डन पीरियड है। सोशल स्टेटस इनका लाइफ के अंदर इंप्रूव हो सकता है। जो लोग पॉलिटिक्स में हैं उनको सफलता मिल सकती है। चलो जाने अभी फाइनेंसेस। अभी हमने बात की थी कैरियर की, अभी जानते हैं फाइनेंसेस। जुपिटर सिक्स्थ हाउस में थर्टींथ अप्रैल के बाद खर्चे बढ़ेंगे, खर्चे बढ़ेंगे, इनकम भी बढ़ेगी। सो चांसेस हैं कि आप जो है कुछ मेडिकल पे खर्च करें, हेल्थ पे खर्च करें, मगर प्रोफेशन का घर स्ट्रांग होने की वजह से इनकम का घर स्ट्रांग होने की वजह से जो आपका ओवरऑल आप पॉजिटिव रहेगा फाइनेंशियल के मामले में, क्योंकि आप जो खर्चा कर रहे हैं ट्रेवल्स पे कर रहे हैं, फॉरेन ट्रैवल हो सकता है, फॉरेन एजुकेशन हो सकती है, हॉस्पिटल हो सकता है, मगर इनकम भी साथ में बढ़ सकती है। इस पीरियड के अंदर कोई प्रॉपर्टी खरीदना प्लान करें, वो आपके लिए अच्छा रहेगा। लव लाइफ और मैरिज की बात करें तो नवंबर 2021 से अप्रैल 2022 तक आपके लाइफ के अंदर लव मैटर्स में, मैरिज में बड़ा गोल्डन पीरियड था। 2022 आ रहा है अभी, तो जो अनमैरिड है अप्रैल 22 तक कोशिश करें जो भी आपके रिलेशंस हैं, प्रपोजल्स हैं, उनको कंक्लूड करने के लिए, क्योंकि बृहस्पति एक बार सिक्स्थ हाउस में आ जाएंगे तो फिर वो रुकावट डाल देंगे। स्पेशली गर्ल्स के केस के अंदर शादी होने में दिक्कत हो जाएगी। जुपिटर फिफ्थ हाउस पे एस्पेक्ट, सेवंथ हाउस के साथ रिलेशन, सो ये इंडिकेट करता है कि इनको लव रिलेशन के अंदर सफलता मिलेगी। ये अपने किसी सोलमेट से मिल सकते हैं जिनसे ये मिलना चाहते हैं। अगर टाइम ठीक है दे कैन गेट मैरिड। जो रिलेशनशिप में है उनके रिलेशंस अच्छे हो सकते हैं, तो उनको कोशिश करनी चाहिए कि इस पीरियड के अंदर अप्रैल से पहले शादी कर लें। अप्रैल के बाद राहु ट्रांजिट कर जाएंगे सेवेंथ हाउस में और केतु कर जाएंगे लगन के अंदर। सो इन दोनों के ट्रांजिट से शादी के अंदर आगे दिक्कत हो सकती है। सो बेटर है कि कंक्लूड करें बिफोर अप्रैल 2022। इसके बाद अब दूसरे की फीलिंग को इग्नोर मत करें। लोगों की एडवाइस के लेकर आप अपने लव रिलेशन को खराब मत करें। बात करेंगे एजुकेशन की। पीरियड अप्रैल 2022 तक बहुत बढ़िया है। फिफ्थ हाउस के अंदर जुपिटर एजुकेशन में सफलता देंगे। हो सकता है कहीं छोटे मोटे चैलेंजेस हो, मगर आप सीखेंगे, आपकी लर्निंग इंप्रूव होगी। जो आप सीखना चाहते हैं, जो आपके इंटरेस्ट हैं वो सीखेंगे। जो लोग बाहर जाना चाहते हैं, विदेश यात्रा करना चाहते हैं, उनके लिए बहुत बढ़िया पीरियड है।
इसके बाद भी जब जुपिटर सिक्स हाउस में जाते हैं तो लोग कंपटीशन क्लियर करके विदेश जा सकेंगे। सो जो लोग कंपटीशन क्लियर करके विदेश जाना चाहते हैं वो अप्रैल 22 के बाद उनको अपॉर्चुनिटी मिलेगी। बात कर लें प्रोजेनी की। Libra नेटिव्स के लिए अप्रैल 2022 बहुत बढ़िया है प्रोजेनी के मामले में। उसके बाद अगर कंसीव करते हैं तो मेडिकल केयर को रेगुलर लेते रहें, मेडिकल चेकअप कराते रहें। हेल्थ की बात करें दोस्तों, 2022 में अप्रैल के बाद आपको हेल्थ का स्पेशल ध्यान रखना पड़ेगा। खर्चा हॉस्पिटल में लिखा है, रिकवरीज होने में समय लग सकता है। प्रॉब्लम क्या हो सकती है? प्रॉब्लम हो सकती है डाइजेस्टिव सिस्टम की। आप ज्यादा खाना खाना चाहेंगे। जब सिक्स हाउस में जुपिटर हो तो जनरली भूख काफी बढ़ जाती है, डाइजेशन जो है वो स्लो हो जाता है, मगर आप खाना ज्यादा खाते हैं, बॉडी वेट बढ़ जाता है। अगर आप थर्सडे को फास्ट रखें या कोई भी दिन एक चुन ले जो, तो आपकी हेल्थ रिलेटेड इश्यूज खत्म हो जाएंगे। अपनी ईटिंग हैबिट्स को ठीक रखें, रेगुलर एक्सरसाइज करें और कम से कम हफ्ते में एक दिन फास्ट रखें। हेल्थ को प्रायोरिटी दें। अगर कोई मेडिकल चेकअप की जरूरत है तो उसको स्किप ना करें। दोस्तों ये तो है Libra horoscope 2022, यानी कि तुला राशि के लिए 2022 कैसा जाएगा। ये दोस्तों जनरल प्रेडिक्शंस रहती हैं। अगर आप अपने पर्टिकुलर चार्ट को डिस्कस करना चाहते हैं तो आप हमसे कंसल्टेशन ले सकते हैं। आप अपने कमेंट्स, क्वेरीज कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं। आपका दिन शुभ रहे। ओम गणपते नमः।